नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं Acharya jagendra Mishra दैनिक राशिफल। उससे पहले बात करते हैं दैनिक पंचांग के बारे में। 5 जून 2020 शुक्रवार का दिन है, ज्येष्ठ शुक्ल पक्ष की स्नान दान पूर्णिमा है। दोस्तों, अभिजीत मुहूर्त दोपहर ग्यारह बज के छत्तीस मिनट से लेकर बारह बज के चौबीस मिनट तक रहेगा। अशुभ समय रहेगा यानी कि तीन बजकर छियालीस मिनट से लेकर चार बज के बावन मिनट तक। दोस्तों, इस अशुभ समय में किसी भी शुभ और नए कार्य की शुरुआत ना करें, नहीं तो विघ्न बाधाएं आ सकती है। अब बात करते हैं आज के गुड लक की। 5 जून को चंद्र ग्रहण पड़ रहा है। दोस्तों, इसका खास असर अमेरिका, अफ्रीकी देश, अटलांटिक, ऑस्ट्रेलिया में ज़्यादा देखने को मिलेगा। भारत जैसे देश में भी उपछाया का असर देखने को मिलेगा इस चंद्र ग्रहण का। तो दोस्तों, इसमें आप अपने संकट को, अपने दुख तकलीफ को निवारण के लिए आप उपाय करके सभी समस्याओं से मुक्ति पा सकते हैं। अगर आपके वैवाहिक जीवन में समस्या है, धन से संबंधित समस्या है, या आपको शत्रु से पीछा छुड़ाना है, आपको मुकदमे में, कोर्ट कचहरी में जीत हासिल करनी है, या आपको अपने व्यवसाय में, अपने बिजनेस में तरक्की हासिल करनी है, तो आपको ये उपाय करना बेहद ज़रूरी है। आज के दिन किया गया उपाय ये चंद्र ग्रहण में आपको जीवन में तरक्की ही तरक्की मिलेगी, यानी पीछे मुड़कर कभी नहीं देखेंगे। और धन के मामले में तो दिन दूनी रात चौगुनी आपको तरक्की मिलेगी, यानी आपको धन व्यवसाय से संबंधित हर चीज़ में आपके लिए खुशियों से भर देगा। करना क्या है, एक दीपक जला लें। ये ग्यारह बज के पंद्रह मिनट से चंद्र ग्रहण शुरू होगा और रात को दो बजकर तिरपन मिनट तक रहेगा। तो दोस्तों, इस दरमियान आप दीपक जला लें एक सरसों के तेल का, और उस सरसों में एक क्या करें कि लौंग ले लें, ग्यारह दाने लौंग ले लें, और ग्यारह दाने लौंग लेकर अपने सर से उल्टे बार करके आपको चंद्र ग्रहण के दरमियान खुली जगह पर उस दीपक में डाल देना है। जब चंद्र ग्रहण खत्म हो जाए तो उस लौंग को आप यानी कि सुबह सूर्योदय से पहले आप किसी पीपल के वृक्ष के नीचे, जड़ के नीचे दबाकर चले आएँ। यकीन मानिए ज़बरदस्त लाभ होगा और जीवन में जितने भी आपके अंदर नकारात्मक चीज़ें हैं, नकारात्मक ऊर्जाओं का वास है, वो आपके घर से दूर हो जाएंगी और आपको मनचाही सफलताएं मिलनी प्रारंभ हो जाएंगी। अब बात करते हैं दैनिक राशिफल की। तो ये प्रेडिक्शन चंद्र राशि पर आधारित है। आज हम बात करेंगे मिथुन राशि वालों के लिए। मिथुन राशि वालों, आज अपने जिद्दीपन को छोड़ना है और अपने क्रोध को छोड़ना है, क्योंकि ये क्रोध आप पर भारी पड़ सकता है। लेकिन अगर आप बिजनेस हैं, बिजनेसमैन हैं, व्यापार करते हैं, तो आपके लिए ज़बरदस्त चमत्कार देखने को मिलेगा। धन के आगमन हो रहे हैं और धन के स्रोत बन रहे हैं, और पार्टनरशिप में हैं तो पार्टनरशिप में भी आपको लाभ हो रहा है। अगर जॉब करते हैं, नौकरी पेशा लोग हैं, सरकारी क्षेत्र से जुड़े हुए हैं, तो आपको सरकार की तरफ से यहाँ पर ज़बरदस्त लाभ देखने को मिलेगा। हमने इसीलिए तो कहा कि चमत्कार होगा। देखिए, सैलरी में वृद्धि के योग बन रहे हैं, आपकी सैलरी में वृद्धि हो सकती है और यहाँ पर संतान प्राप्ति के योग बन रहे हैं। तो जो लोग अभी तक मिथुन राशि वालों संतान योग के योग नहीं बने थे या प्राप्ति नहीं हो रही थी, आपके लिए एक अच्छा चमत्कार जैसा है, चूँकि संतान प्राप्ति के योग बन रहे हैं।
आज आप बनकर ठन कर यानी कि संवरने की कोशिश ज़्यादा करेंगे मिथुन राशि वालों। वैसे आपके लव लाइफ की बात करें तो आप लव लाइफ में बेहद खूबसूरत समय रहेगा, एक दूसरे को उपहार देते नजर आ रहे हैं। यहाँ पर भी आपके पैसे खर्चे होते आ रहे हैं। थोड़ा सा मानसिक टेंशन आपके घर परिवार में हो सकता है, क्योंकि घर परिवार में एक जिम्मेदारी मिली हुई है मिथुन राशि वालों, उसे निभाते निभाते पैसा खर्चा करते आपको थोड़ी सी बेचैनी जरूर होगी। लेकिन वैवाहिक जीवन की बात करें तो आपके लिए शानदार रहने वाला है, क्योंकि संतान प्राप्ति के योग बन रहे हैं, तो आपके लिए खुशियों से भरा रहेगा आज के दिन। वैसे बड़ा काम भी करते नजर आ रहे हैं। अगर हम रिश्तों की बात करें, घर परिवार की आपकी बात करें तो जो जिम्मेदारी है उसे निभा रहे हैं और उसी में थोड़ा सा उलझे भी हुए हैं और यहाँ रिश्तेदारों से मदद मिलती नजर आ रही है। स्टूडेंट की बात करें तो देखिए, पढ़ाई में मन लगाना ही आपके लिए प्राथमिकता होगी सबसे बड़ी, और यही पढ़ाई में फोकस करना आपके लिए बेहतरीन साबित होगी, आगे चल के आपके जीवन को संवार सकती है। तो दोस्तों, पढ़ाई में फोकस करें, इधर उधर की बातों में ना ध्यान दें। स्वास्थ्य की बात करें तो स्वास्थ्य को ध्यान देना आपके लिए बेहद अच्छा है। यहाँ पर अगर स्वास्थ्य में थोड़ी सी परेशानी हो सकती है, लेकिन जो पिछले काफ़ी समय से जिनका स्वास्थ्य खराब था उसमें आपको सुधार होते नजर आ रहा है। पिता के स्वास्थ्य का विशेष ध्यान रखें। थोड़ी सी यहाँ पर जिन लोगों का स्वास्थ्य खराब है, तुलसी के पत्ते और योगाभ्यास जरूर कराइए। तो कुल मिला के अच्छा है। धन के मामले में चमत्कार होता नजर आ रहा है। लॉटरी सट्टा शेयर मार्केट में लाभ होता नजर आ रहा है। इसमें आपको डबल मुनाफा होने के योग बन रहे हैं, जरूर करिएगा। दोस्तों, आपका शुभ रंग रहेगा यहाँ पर बैगनी और आपका भाग्य साथ निभा रहा है यहाँ पर 76%। तो दोस्तों, जाते जाते वीडियो को लाइक जरूर करिए, नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिए और इसे शेयर करिए। जय शनिदेव।